नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग saving account या फिर current account ओपन करना चाहते हो तो आप लोग इस video को जरूर देखिएगा, क्योंकि इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Difference कि आखिर current account और saving account में क्या Difference है और इसके क्या बेनिफिट्स है। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे गाइस। अगर आप लोगों को ये video यूजफुल लगे तो आप लोग लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं हूं Pradeep Prajapat, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोगों का अकाउंट किसी भी बैंक में हो, सभी बैंकों में तीन टाइप्स के अकाउंट होते हैं। पहला zero balance account, second saving account और जो थर्ड है वो होता है current account. तो गाइस ये तीन टाइप्स के बैंक अकाउंट्स होते हैं, चाहे आप लोग तीनों में से कोई सा भी बैंक अकाउंट ओपन करवाओ, सभी में अलग अलग टाइप्स के बेनिफिट्स और Difference आप लोगों को देखने को मिलेंगे। लेकिन आज हम इस video में बात करने वाले हैं saving account और current account में क्या Difference होता है। अगर आप लोग बात करोगे zero balance account की गाइस, तो zero balance और saving account में कुछ ज़्यादा Difference नहीं होता है, बस हाँ आपको कम लिमिट मिलती है zero balance में, जैसे कि ट्रांजेक्शन लिमिट्स या फिर आप लोग देखोगे तो zero balance और saving account में कंपैरिजन करके तो आप लोगों को एक लिमिट मिल जाती है कि आप लोग कुछ लिमिटेड पैसा ही अपने बैंक अकाउंट में रख पाओगे। लेकिन अगर saving account की बात की जाएगी यहाँ पर, तो saving account में आप लोगों की लिमिट थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी, राइट। लेकिन हम लोग इस video में बात करने वाले हैं saving account और current account में क्या Difference होता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक लिस्ट हमारे पास अवेलेबल है गाइस, जिसमें हमने बता रखा है आप लोगों को कि Difference क्या क्या है। सबसे पहले हम बता देते हैं आपको। तो saving account guys, saving account में जब भी आप लोग अपना अकाउंट ओपन करवाओगे तो सभी में आपको चार से छः प्रतिशत मतलब four to six percent interest मिलता है। ये डिपेंड करता है बैंक पे कि बैंक कितना इंटरेस्ट देती है। कई बैंक तो तीन परसेंट या साढ़े तीन परसेंट ही देती है गाइस। वो current account में आप लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है, क्योंकि आप लोग उसमें जितना चाहे उतना पैसा रोज़ निकाल सकते हो और जमा कर सकते हो, इसलिए current account में आपको कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। और अब बात की जाए saving account की, तो गाइस saving account में आप लोग ट्रांजैक्शन की एक लिमिट होती है कि आप लोग कुछ लिमिटेड ट्रांजैक्शन ही कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे current account में कोई ट्रांजैक्शन लिमिट नहीं है, आप चाहो तो एक दिन में कितने भी ट्रांजैक्शन कर सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं आएगा आप लोगों को। और यहाँ तक कि आप लोगों को इशू आता है तो आप लोग बैंक को ऑर्डर दे सकते हो कि आपके बैंक अकाउंट में इशू आ रहा है, बैंक को ऑर्डर दे सकते हो। तो आप लोग सोच सकते हो current account में आप लोग कितना बड़ा फीचर्स ये मिल जाता है गाइस, राइट। फीचर्स क्या फैसिलिटी बोलते हैं इसको। थर्ड, यहाँ पे मेंटेनेंस। जी हाँ गाइस, यहाँ पर आप लोगों को saving account में कुछ फिक्स्ड अमाउंट जमा करके ही रखना पड़ता है, मीन्स उससे आपको मेंटेन करके रखना होता है saving account को। जैसे कि H D F C, I C I C I में आप लोगों को दस हज़ार मेंटेन करके रखना पड़ते हैं। दस हज़ार रुपये अगर आप लोगों ने कम ज़्यादा करे तो उसमें आप लोगों को पेनल्टी भी पे करना पड़ती है। लेकिन अगर current account की बात की जाए गाइस, तो उसमें आप लोगों को कोई मेंटेन करके रखना नहीं पड़ता है, आप जितना चाहो उतना पैसा रख सकते हो और चाहो तो zero balance भी रख सकते हो, उससे कोई इशू नहीं आएगा। फोर्थ, यहाँ पर आप लोगों को हमने बता ही दिया गाइस कि आपको saving account में अगर आप लोगों के पैसे कम हो जाते हैं, जैसे कि जो फिक्स्ड अमाउंट है या फिर मेंटेनेंस अमाउंट है कि आप लोगों को जितना भी अमाउंट saving account में रखना है, तो उससे अगर आप लोगों ने कम अमाउंट जमा करा, सॉरी कम अमाउंट आपके बैंक में रहा और आपने जमा नहीं करा, तो उस कंडीशंस में क्या होती है कि आपके उस जितना भी आपने अमाउंट रख रखा उसके बेस पर आपको पेनल्टी लग जाती है कि आपका इतना अमाउंट कम था और इतना पेमेंट आपको पे करना पड़ेगा pen as a penalty, right. और ऐसा Current Account में कुछ भी नहीं होता है गाइस। और हाँ, saving account में कोई लिमिट नहीं होती है एज की कि आप लोग की एज इतनी होना चाहिए तभी आप लोग saving account ओपन करवा सकते हो। लेकिन Current Account की एक एज लिमिट होती है कि इसमें जो बुजुर्ग होते हैं गाइस उनको ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं देखने को। जैसे कि एग्जांपल मैं बताता हूँ आप लोगों को कि saving account में आपकी एज है थर्टी गाइस, तो आप लोग ओपन करवा सकते हो। लेकिन Current Account में ऐसा कुछ नहीं रहता गाइस। अगर आप लोगों की एज ज़्यादा नहीं है, जैसे कि तीस से ज़्यादा नहीं है, कम है, तो भी उसमें कोई इशू नहीं आता है। लेकिन आपको जो फैसिलिटी होती है बैंक की तरफ से वो थोड़ा कम मिलते हैं और फिर आपके एक्सपीरियंस के हिसाब से आप लोगों को ज़्यादा फैसिलिटी दी जाती है। और अब बात की जाती है कि यहाँ पर कि आपके बैंक अकाउंट में जितना पैसा है आप लोग कितना निकाल सकते हो। तो saving account में आपके बैंक अकाउंट में जितना पैसा गाइस उतना ही निकाल सकते हो, लेकिन ऐसा Current Account में नहीं है। Current Account में आप लोगों का जितना पैसा उतना तो निकाल ही सकते हो, साथ ही में आप लोग कुछ ज़्यादा रकम भी वहाँ से निकाल सकते हो। जैसे कि आपके बैंक अकाउंट में, करंट बैंक अकाउंट में दस हज़ार रुपये और आपको ज़रूरत पड़ी बीस हज़ार की, तो आप लोग बीस हज़ार भी वहाँ से निकाल सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा। लेकिन इसकी एक टाइम लिमिट होती है कि इस टाइम लिमिट के अंदर आप लोगों को पैसा जमा ही करना होता है। जैसे कि क्रेडिट कार्ड में आप लोगों को पता हो कि आप लोग कहीं भी शॉपिंग वगैरह कर लेते हो तो ईजिली आप लोग बाद में पेमेंट कर सकते हो। उसी हिसाब से Current Account में भी आप लोग बैंक से पैसा जितना चाहे उतना निकाल सकते हो। और हाँ, इस बात का भी आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा कि आप लोगों को saving account में डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड ये सब की फैसिलिटी मिलती है और यहाँ तक कि नेट बैंकिंग की फैसिलिटी मिलती है। लेकिन Current Account में आप लोगों को नेट बैंकिंग के साथ साथ मोबाइल बैंकिंग और मेडिकल और Current Account में आप लोगों को आपका इंश्योरेंस और भी बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं गाइस। कुछ ज़्यादा इन दोनों में Difference नहीं है। अगर बात की जाए credit card and debit card में, तो आप लोगों को क्रेडिट कार्ड की ज़्यादा फैसिलिटी सेविंग बैंक अकाउंट में मिलेगी, Current Account में नहीं। और यहाँ तक कि कई सारे बैंक तो क्रेडिट कार्ड देते भी नहीं है Current Account पे। ओके, तो यहाँ पर गाइस ये सारे Difference थे जो कि हमने बात करें saving account और Current Account के बीच में। और एक मेजर Difference गाइस हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि क्योंकि ये जो मेजर Difference है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। saving account को आप लोग मैनेज कर सकते हो केवल आपकी ब्रांच से, जहाँ पर भी आप लोगों ने बैंक अकाउंट ओपन करवाया है या फिर हेड ऑफिस से, राइट। लेकिन अगर बात की जाए यहाँ पर Current Account की, तो Current Account में आप लोग मैनेज किसी भी ब्रांच से कर सकते हो। ऐसा कुछ इशू नहीं है कि आप लोगों ने जहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ओपन करवाया वहीं से मैनेज करोगे। आपकी जैसे कि यूनियन या फिर S B I, S B I की अगर आप लोगों की अकाउंट आप लोगों ने Current Account ओपन करवा रखा है एसबीआई की किसी भी ब्रांच से आप लोग अपने सारे फैसिलिटी यूज़ कर सकते हो करंट अकाउंट है। लेकिन saving account में ऐसा नहीं होता है। saving account में जिस ब्रांच में आप लोगों ने बैंक अकाउंट अपना ओपन करवाया उसी बैंक की ब्रांच में आपको जाकर अपने सारे फैसिलिटी यूज़ करना पड़ती है। जैसे कोई भी प्रॉब्लम्स आती है तो आप लोगों को आपकी ब्रांच से जाना पड़ता है, लेकिन करंट अकाउंट में ऐसा कहीं नहीं, आप पूरे देश में कहीं भी जाकर यूज़ कर सकते हो, राइट, किसी भी ब्रांच में। और यहाँ तक कि आप लोग इंटरनेशनल भी यूज़ कर सकते हो गाइस अपने डेबिट कार्ड वगैरह को, राइट। तो ये सारे फीचर्स है। अब बात कर लीजिए saving account के बेनिफिट्स की, लेकिन जो हमने करंट अकाउंट के बेनिफिट्स हम लोग यहाँ पे बात नहीं करेंगे, क्योंकि करंट अकाउंट के जो बेनिफिट्स थे गाइस वो हमने साथ ही साथ में आप लोगों को बताते भी गए। अब यहाँ पे saving account कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलते हैं हमें, जो कि हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि अगर आप लोगों ने लॉकर सुविधा सेविंग बैंक अकाउंट में रखी है, किसी भी बैंक में आप लोगों का अकाउंट हो, तो आप लोगों को क्या होगा, पंद्रह से तीस परसेंट, जी हाँ दोस्तों फिफ्टीन टू थर्टी परसेंट आप लोगों को डिस्काउंट मिलेगा ऑन लॉकर पे। लेकिन करंट अकाउंट में ऐसा कुछ डिस्काउंट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। सेकंड, यहाँ पर है लाइफ। जी हाँ दोस्तों, लाइफ इंश्योरेंस या फिर मेडिकल इंश्योरेंस कई सारी बैंक आपको प्रोवाइड करती है as a saving bank account, right. अगर आप लोगों का saving बैंक अकाउंट में ओपन करवा रखा है आपने किसी भी ब्रांच में, तो आप लोगों को कई सारी ब्रांच में मेडिकल और यहाँ पर आप लोगों को लाइफ इंश्योरेंस देखने को मिलता है। और कई सारे तो एक्सीडेंट बीमा और जीवन बीमा और भी बहुत सारी चीज़ें फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं आप लोगों को। और यहाँ पे लास्ट बेनिफिट्स आप लोगों को saving account में ये मिलेगा गाइस कि आप लोग अगर कुछ भी गोल्ड बैंक के थ्रू परचेस कर रहे हो, जी हाँ बैंक के थ्रू या फिर बैंक से ही परचेस कर रहे हो, तो आप लोगों को दो से पाँच परसेंट, जी हाँ दोस्तों टू टू फाइव परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा ऑन गोल्ड परचेसिंग पे। आप लोग जितना भी गोल्ड परचेस करोगे तो उसमें आप लोगों को दो से पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन ये सभी बैंकों में कम ज़्यादा होते रहता है गाइस डिस्काउंट तो, लेकिन इतना फिक्स होता है लगभग सभी बैंकों में। और कुछ बैंकों में आएगा तो हो सकता है कि पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट का इशू हो जाए आगे पीछे, क्योंकि लेकिन बाकी इतना सेम होता है, राइट। तो ये सारे फीचर्स थे गाइस जो कि हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किए सेविंग बैंक अकाउंट्स और करंट बैंक अकाउंट में, और zero balance account का तो हमने आप लोगों को बता ही दिया। तो ये सारे फीचर्स आप लोग यूज़ कर सकते हो। अगर आप लोग करंट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हो गाइस तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा। तो I hope कि आपके माइंड के सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, और अगर आपके माइंड के फिर भी कोई और डाउट्स रह गए हों जो हमने क्लियर नहीं कर पाए हो, तो आप लोग लाइव सेशन में हमसे क्लियर कर सकते हो। तो या फिर आप लोग चाहो तो वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में भी कमेंट्स करके इजीली क्लियर कर सकते हो, या फिर अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर। ओके, तो मिलते हैं गाइस किसी और नए वीडियो में किसी और नई ट्रिक के साथ। हम आपके सामने फिर से अवेलेबल होंगे। जब तक के लिए जय हिंद, thank you for watching.